श्री राम चंद्र क्रिपाल वजमन खरन भव वैदा तो आईए सुनते क्या कहते हैं लोग जो प्रभू शिरी राम का भवय निर्मान हो रहा है राम मंदीर का उस पर कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है वगो मंदिर को बनना चाहि ऐ यार तो चीप मैं तो शही है, मैं दे नहीं हिंदु की नहीं हैं बगि मन्दी तो 1 लाग हिंदुस्तान में दीव नी बढ़ता है इसमें इंजिन कोलीज या कोई मनला भोड़ी और बढ़ी या कोलीज घुलता और सब काम और ते कारोबार उत्रे जो प्रेंट वरेगा पॉरा तिवार की तरा ही लेकिन मोर्दी से विद्वाइश्ट है हमारी जो गरीव युवाई है इन्हें रोजार भूण चाहिए दोनों काम अच्छे हो रहे हैं शायद मोदी जो भी कराएंगे अच्छा ही कराएंगे जया पर अपने का अपने का नहीं हो रही है और बहुत अर्शे से दिजिस दिन मसेड़ गई थी तो दिन से इंतजार है कि मंदिर बने और यह सरकार बदलते ही बंदिर बदल गया नहीं तो बनके ना देता है तो वह श्री राम के बारे में आप क्या जानते हैं कि इस राम अच्छा इंसान थे और निकी पत्निका आपार्न हो रहाएता है तो इस पर उने चल्द शौद्र साल का बनवास मिला था और स्रूर्ण उन्हें चुटा गलाएं ने चुटा गलाएं तो आप एक बाहा बताओ गवर्मेंट अपने काम से चलाले हैं नियुक्त पार मंदिर तो बढ़िया चीज है मंदिर पर दुनिया खपकी जगे में बहुत दुनिया मरली हमें उस तो कोई दिक्कत नहीं है तो एक लाग मंदिर हिंदुस्तान में और दीवे ही नहीं बढ़ते है उनमें में चाहता हूं मंदिर बने जरूर जैसिया राम प्रभूर भगवान पे रावन का अफरांट सीथा में किया बढ़िया मेरे मूलता निकलगी क्या बता हुआ है चांते है राम थी कौन थे कुछ लोगों का रियक्षन था कि मंदिर बनना चाहिए कुछ लोगों ने कहा कि मंदिर के साथ आम जंता के बारे में भी सोचने तो बहुत अच्छा रहे लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जिन्हें प्रभू स्री राम का मंदिर बनने की खोशी तो थी मगर स्री राम चंदुजी के बारे में कुछ पता ही नहीं था ये थे मेरट थे लोग जिन्हें राम मंदिर बनने की खोशी तो बहुत है लेकिन दुखी बात ये भी है कि कुछ लोगों को पता ही नहीं है राम मंदिर बनने का क्या महतु है और इसका एतिहासी क्या महतु है यानि ये लोग भीड का वो हिस्ता है जिनका दूर्पियोग राजनेता करते हैं अपना उल्लू सीधा करने में इनहीं लोगों का इस्तेमाल बखो भी किया जाता है तो सावधान रहें और जिस मुद्दे के बारे में आप अतियुत साहित हैं एक्चिवल में उसके बारे में जानकारी भी रखें शुक्रिया